नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyIQ में। आज हम लोग एक बहुत ही दिलचस्प टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। हम लोग बात करने वाले हैं north korea से जुड़ी हुई एक डेवलपमेंट के बारे में, और हमारा इस पर्टिकुलर डिस्कशन में पॉइंट ऑफ फोकस रहेगा Workers' Party of Korea, that is North Korea के बारे में बात करने वाले। यहां पे आप हेडलाइन देख सकते हो, पार्टी ऑफ किम्स। इसका मतलब यह है कि ये जो Workers' Party of Korea है, इसकी हाल ही में एक कांग्रेस यानी कि एक मीट हुई थी। तो यहां पे पार्टी ऑफ किम्स क्यों कहा गया कि मतलब Kim Jong-un के जो लॉयल लोग हैं वही इंक्लूडेड है इस Workers' Party of Korea में। तो इन शॉर्ट ये कह रहे हैं। तो हम लोग आज इस वीडियो में देखेंगे Worker Party of Korea की हिस्ट्री क्या है, इस कांग्रेस में क्या हुआ, इसकी तो ज्यादा जानकारी हम लोग दे नहीं सकते क्योंकि North Korea is normally opaque state, but हम लोग एक ऑब्जर्वेशन जरूर कर सकते हैं कि अभी north korea में कुछ रीसेंट डेवलपमेंट हो रही है। हम लोग देख सकते हैं कि कोविड की महामारी ने ऑलमोस्ट पूरे विश्व में हर देश से कोई ना कोई एक यूनिक डेवलपमेंट जरूर लाई है। North korea में भी because of COVID nineteen some development has taken place. First of all the Congress taking place, that itself is very very unprecedented, और कुछ और डेवलपमेंट्स के बारे में बात करेंगे। So let us begin our discussion. लेकिन उससे पहले मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो, you can follow me on the IDs that are given here. इसके अलावा StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्स लाया है फॉर यूपीएससी 2021। ज्यादा जानकारी के लिए प्लीज डाउनलोड द ऐप। देखिए, हाल ही में जो मीट हुई थी Workers' Party of Korea की कांग्रेस हुई थी, वहां पे Kim Jong-un जो वहां के, वहां के लीडर है उनको क्राउन किया गया पार्टी का जनरल सेक्रेटरी करके। तो खबर यह है बेसिकली कि हाल ही में जनवरी 2021 में Kim Jong-un ने प्रिसाइड किया सेकेंड पार्टी ऑफ कांग्रेस में उनके कार्यकाल के दौरान, यानी कि जब से उन्होंने कमान संभाली है, यह दूसरी बार ऐसा हुआ है कि पूरी Workers' Party of Korea का एक कांग्रेस या फिर मीट हुआ दूसरी बार। इन जनरल अगर हम लोग बात करें तो ये कांग्रेस या मीट हो चुकी है 8 बार, लेकिन seventh time party congress has taken place since North Korea was formed. एक बार 1948 से पहले भी हो चुका है। Basically the Workers Party of North Korea जो था वो ऑलरेडी हो चुका था, तो टोटली 8 टाइम्स हुआ है। अगर हम लोग north korea की बात करें, देखिए लोकेशन north korea की यहाँ पे है, नीचे में साउथ कोरिया आता है। North korea की कैपिटल सिटी है Pyongyang, South Korea Seoul, and if you see North Korea is very closer to China, so they have good relations with China also. Now in general जब भी हम लोग कम्युनिस्ट कंट्रीज की बात करते हैं, हमारे दिमाग में आता है क्या? रशिया, चाइना और north korea. तो आज हम लोग देखेंगे north korea के बारे में और नॉर्थ कोरियन सोशलिज्म और कम्युनिज्म के बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं आपको बैकग्राउंड देता हूं इस Worker Party of Korea के बारे में। सबसे पहले ये इनका फ्लैग है, a little different from the communist flag, though you can see here a sickle, a hammer, right? So red colour is also there. ये जो Workers' Party of Korea है, ये फाउंडिंग और रूलिंग पॉलिटिकल पार्टी भी है north korea की। इसको फॉर्मली सेटअप किया था 1949 में, लेकिन इससे पहले Workers Party of North Korea थी, Workers Party of South Korea थी 1945 से।
यूनाइट होकर 1949 में Workers Party of Korea बनाई गई finally in North Korea, right. और वर्कर्स पार्टी ऑफ जो कोरिया है, they control the Korean People's Army also. In fact अगर हम लोग बात करें Workers Party of Korea की, इसको इलीगल घोषित किया गया है बहुत सी लिबरल कंट्रीज में, यानी कि साउथ कोरिया में इट इज इलीगल। इसके ऊपर सैंक्शंस लगाए गए हैं यूनाइटेड नेशंस द्वारा, यूनाइटेड स्टेट्स द्वारा, और अन्य भी लिबरल देश इनके ऊपर सैंक्शंस लगा चुके हैं। तो 1949 में फॉर्मली शुरुआत हुई। और अगर हम लोग North korea की बात करें, देखिए मैंने आपसे कहा था कि जब भी हम लोग बात करते हैं कम्युनिस्ट कंट्रीज की, तो हमारे दिमाग में क्या आता है? एक आता है चाइना, एक आता है रशिया, अर्स्टवाइल यूएसएसआर, और एक आता है North korea. और भी कंट्रीज थे, जैसे for example there was Cuba before, but in general ये तीन हमारे दिमाग में जरूर आते हैं। लेकिन North korea के बारे में कुछ बहुत ही पेक्यूलियर चीज है। पेक्यूलियर चीज है क्या? इन जनरल अगर हम लोग बात करें यूएसएसआर की पहले, रशिया की, तो Communist Party was the vanguard of revolution and Communist Party was the ruling party also, right. China में भी यही हुआ, चाइना में भी अभी भी है, Communist Party of China is the ruling party. तो North korea में भी सिमिलर चीज है, Workers Party of Korea है which is the ruling party. But there is something very different in other communist countries. वहां पे लीडरशिप इज नॉट डायनेस्टिक, ठीक है। लेकिन North korea में एक यूनिक मॉडल है कम्युनिज्म का या सोशलिज्म का, हम कह सकते हैं socialist monarchy. Although socialist monarchy कहना थोड़ा सा रॉन्ग रहेगा कि because this is not a monarchy per se, but dynastic socialism I would say is more appropriate word here. क्योंकि अगर आप देखिए अभी तक North korea में तीन लीडर्स ने रूल किया है। पहले थे किम इल संग, 1948 से लेकर 1994 तक उन्होंने रूल किया। फिर उनके बड़े बेटे किम जोंग इल ने रूल किया 1994 से 2011 तक। उसके बाद किम जोंग इल के बेटे Kim Jong Un, Kim Jong Un was the third eldest son, और इनके जो वारिसदार माने जाते हैं यानी कि एयर अपेरेंट माने जाते हैं, that was Kim Jong Nam, right. Kim Jong Nam, अगर आप किम जोंग नैम के बारे में पढ़ेंगे तो बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है Kim Jong Nam, and he was apparently assassinated by North Korea through VX agent. सबको लग रहा था कि किम जोंग इल के बाद किम जोंग नैम वहां पे लीडर बनेंगे, लेकिन वो थोड़े से रेडिकल लीडर थे, वो थोड़ा सा रिफॉर्म्स की बातें करते थे। उन्होंने इनफैक्ट स्टेटमेंट दिया था कि हमें ये जो डायनेस्टिक पॉलिटिक्स है इसी का रिफॉर्म करना चाहिए। तो इसके चलते he was exiled from North Korea and eventually it is alleged that he was assassinated through VX agent. तो बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी, अगर आपको जानना है तो just search for it and you will know this story of Kim Jong Nam, right. लेकिन अभी वहां पे लीडर है किम जोंग उन 2011 से अभी तक। तो चलिए बात करते हैं कुछ और चीजों की इन लीडर से जुड़ी हुई और Workers Party of Korea से जुड़ी हुई। देखिए अभी तक Workers Party of Korea की कितनी कांग्रेस या कितनी मीटिंग हो चुकी है, अभी तक 8 हो चुकी है। मैंने कहा था सबसे पहली मीटिंग हुई थी 1946 में, दैट मींस फॉर्मली बनने से पहले। तब लीडर थे किम इल संग, इन्होंने ही रिपोर्ट प्रेजेंट की थी उस टाइम पे। इसके बाद आप देख सकते हो किम इल संग के टाइम में छह कांग्रेस हो चुकी है, छह कांग्रेस। और यहाँ पे जो इलेक्शन होती है फॉर्मल इलेक्शन होती है जहाँ पे directly these leaders would be obviously elected, ये तो, ये तो पता ही है, राइट। लेकिन यहाँ पे आपको गौर एक चीज पे करना है। देखिए यहाँ पे 1980 के इलेक्शन के बाद आप देख सकते हो एक बहुत बड़ा सा वैक्यूम है। यहाँ पे किम जोंग इल का रूल था। किम जोंग इल के कार्यकाल के दौरान स्पेशली 1994 से लेके 2011 तक कोई Workers Party of Korea की मीट नहीं हुई, कांग्रेस नहीं हुई। तो 1980 के बाद डायरेक्टली 2016 में Kim Jong-un ने कॉल किया पहला उनका Workers Party of Korea का कांग्रेस। फिर उसके बाद अभी जनवरी 2021 में सेकंड हुआ, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे आप एक चीज समझिए कि जब किम इल संग थे तो उस टाइम पे बहुत सारी, बहुत सारी Workers Party of Korea की कांग्रेस जरूर हुई थी। और अभी आप देखिए कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज हुई, Kim Jong-un के जो कार्यकाल शुरू हुआ है 2011 से, यानी कि पिछले 9 से 10 सालों में उन्होंने दो बार अभी कांग्रेस मीट बुलाई है। तो इससे कुछ अंदेशा लगाया जा सकता है, इससे कुछ इंटरेस्टिंग चीज हम लोग एक देख सकते हैं, इन्फरेंस। तो चलिए जानते हैं एग्जैक्टली क्या हो रहा है। लेकिन ये जो डेवलपमेंट है इसको जानने के लिए हमें थोड़ा सा Workers Party of Korea और इन जनरल North korea की जो प्रिंसिपल्स है उसको जानना बहुत जरूरी है। देखिए North korea की जो प्रिंसिपल्स है, जो मैंने आपको बताया कि एक तो डायनेस्टिक सोशलिज्म हम लोग कह सकते हैं वो तो है, और जो पार्टी है Workers Party of Korea उसकी सेटअप है मोनोलिथिक आइडियोलॉजिकल सिस्टम। तो काइंड ऑफ सिमिलर है कम्युनिस्ट पार्टी से। जो कम्युनिस्ट पार्टीज होती है वो सेटअप होती है डेमोक्रेटिक सेंट्रलिज्म प्रिंसिपल के ऊपर, और यहाँ पे इन्होंने टर्म दिया है मोनोलिथिक आइडियोलॉजिकल सिस्टम, यानी कि एक आइडियोलॉजी को कंप्लीटली प्रोग्रेस किया जाएगा और वही सिखाया भी जाएगा। तो North korea में क्या होता है, जो मोनोलिथिक आइडियोलॉजिकल सिस्टम है Workers Party of Korea के, उनके 10 प्रिंसिपल्स हैं। उन 10 प्रिंसिपल्स को सिखाया जाता है स्कूल्स में, उनके इंस्टीट्यूशन में, हर जगह पे। Basically you need to have allegiance और loyalty towards the leader, towards the party, जो भी पार्टी कहेगी वो आपको सुनना है, एटसेट्रा एटसेट्रा। ये सब बेसिस है मोनोलिथिक आइडियोलॉजिकल सिस्टम के। तो ये तो अभी भी कंटिन्यू हो ही रहा है, तो इसके ऊपर तो बहुत बड़ा टिक मार्क है, इट इज स्टिल कंटिन्यूइंग। और इनका सेकेंड प्रिंसिपल है जूशे। जूशे कोरियन लैंग्वेज में you can translate to self reliance और सेल्फ सफिशिएंसी। तो ये कहते हैं हमारा देश सेल्फ सफिशिएंट होना चाहिए, आत्मनिर्भर होना चाहिए। वेरी सिमिलर कॉन्सेप्ट, सारे ऑलमोस्ट सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट कंट्रीज का ये तो फंडा होता ही है कि सेल्फ रिलायंस। और इनफैक्ट अगर हम लोग बात करें, इंडिया ने भी 1991 से पहले यही प्रिंसिपल था, सेल्फ रिलायंस वाला, इनवर्ड लुकिंग, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के ऊपर फोकस था। लेकिन अभी का जो आत्मनिर्भर है that is different from the earlier.
Import substitution model, right. But यहां पे जो north korea में है जूशे, it translate to self reliance. और अगर हम लोग देखें क्या एक्चुअली north korea में जूशे फॉलो होता है, इसके ऊपर एक बहुत बड़ा नो डाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि the entire North Korean economy is depending on whom, it is depending on China, right. China के इंपोर्ट्स पे ही कंप्लीट north korea चल रहा है, क्योंकि उनकी इकोनॉमी के ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस लगे हुए हैं और अभी कोविड नाइनटीन की महामारी तो बहुत सी चीजें ठप हो चुकी है, not just North Korea, everywhere. तो सेल्फ रिलायंस तो नहीं है। एक और जो प्रिंसिपल है शॉनगन। नो शॉनगन मतलब military first policy. No military first policy सबसे पहले किम इल संग ने दी थी, जो पहले लीडर है उनको ग्रेट लीडर या फिर इटर्नल लीडर भी कहा जाता है। उसके बाद उनके बेटे जो आए थे किम जोंग इल, राइट, उनको कहा जाता है the second great leader. But जो प्रिंसिपल दिया था मिलिट्री फर्स्ट पॉलिसी, वो काफी दिनों से चलती आ रही है, यानी कि जो Workers Party of Korea है और आर्मी है उन दोनों के बीच काफी क्लोज कोलैबोरेशन है, मिलिट्री फर्स्ट पॉलिसी फॉलो की जाती है। लेकिन अभी कुछ ऑब्जर्व किया गया, अभी जो कांग्रेस हुई, अभी जो मीट हुई, स्पेशली Kim Jong-un ने जो कॉल की थी सेकेंड मीट, उससे पहले की भी डेवलपमेंट से हम लोग एक चीज ऑब्जर्व कर रहे हैं कि शॉनगन की पॉलिसी भी नहीं फॉलो हो रही, यानी कि दो जो प्रिंसिपल्स थे Juche and Songun, they are not being followed now. Yes, ideological system is still there, monolithic ideological system is still there. तो चलिए देखते हैं ये क्यों नहीं हो रहा है। अगर हम लोग देखें ऑब्जर्वेशन, देखिए जो हाल ही में सेकेंड मीट हुई, यहां पे आप क्लियरली देख सकते हो Kim Jong Un, he is seeking to empower Workers Party of Korea rather than army, यानी कि आर्मी को थोड़ा अंडरमाइन कर रहे हैं, Workers Party of Korea को लीड ऑर्गेनाइजेशन करके वो प्रोजेक्ट कर रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे news snippet, this is United States news, North Korea party congress opens up with Kim Jong Un admitting failures, right. तो फेलियर एडमिट किए, इसके कुछ रीजन है, तो इन सब चीजों से हम लोग क्या इन्फरेंस लगा सकते हैं। तो हम लोगों ने अभी देखा कि Workers Party of Korea के क्या प्रिंसिपल्स थे, लेकिन वो प्रिंसिपल्स फॉलो नहीं हो रहे। जूशे तो कंप्लीटली फॉलो नहीं हो रहा है क्योंकि they are now depending on China, self reliance की बातें नहीं आती। जो शॉनगन थी उसके ऊपर भी फोकस नहीं है। इनफैक्ट अगर हम लोग देखें जब से Kim Jong-un का रिजीम आया है तो उन्होंने ग्रेटर एम्फेसिस दिया है पॉलिसी मेकिंग प्रोसेस के ऊपर, मीटिंग कन्वीन करते हैं Workers Party of Korea की। अब सवाल आप ये उठा सकते हो कि सर ये Workers Party of Korea जो है उसमें जिन्हों जो, जो लीडर्स है, जो लोग हैं, वो तो Kim Jong-un के लॉयल्स ही हैं, तो बट स्टिल नॉनदलेस बुला के कम से कम बातें हो रही है, डिस्कशन हो रहा है, right. That is what we are highlighting. इसके अलावा जो शॉनगन की पॉलिसी थी, यानी कि मिलिट्री फर्स्ट पॉलिसी, इसके ऊपर कोई हाईलाइट नहीं था Kim Jong-un का, उनके स्पीचेस में भी, कांग्रेस में भी, उससे पहले भी। तो इससे एक क्लियर कट अंदेशा हम लगा सकते हैं कि एक डेफिनेट शिफ्ट हो रहा है, यानी कि शॉनगन पॉलिसी नहीं फॉलो हो रही है। अब इसके रीजंस हो सकते हैं कुछ। देखिए सबसे बड़ा रीजन तो है ही, एक तो है कि उनकी डायर इकोनॉमिक सिचुएशन है।
उनकी अग्रेसिव मिलिट्री पॉलिसीज की वजह से, उनके न्यूक्लियर प्रोग्राम की वजह से, मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम की वजह से ऑलरेडी उनकी यूएस के साथ तनाबनी चल रही है। यूनाइटेड नेशंस की सैंक्शन है, बहुत से देशों ने उनके ऊपर सैंक्शंस लगाए, तो इकोनॉमी तो ऑलरेडी प्रॉब्लम से गुजर रही थी, उस प्रॉब्लम के बीच कोविड नाइनटीन आया जिससे और भी ज्यादा प्रॉब्लम्स हो चुकी है। तो इससे जुड़ा हुआ हम लोग डेवलपमेंट कह सकते हैं कि डेफिनेट शिफ्ट आ रहा है। और इसके अलावा एक दूसरा भी इंडिकेशन है, क्योंकि अभी यूनाइटेड स्टेट्स में गवर्नमेंट बदल रही है, यानी कि ट्रंप की सरकार जा रही है, अभी ट्वेंटियथ जनवरी से जो बाइडेन की सरकार आ जाएगी। So probably this is also an indication towards the Biden's administration. But nonetheless हमें यह समझना चाहिए कि अभी भी जो Workers Party of Korea है उसके साथ बहुत ज्यादा पावर है। वही एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कंप्लीट मास सर्वेलेंस मेंटेन करता है, सिटीजन्स को डिसिप्लिन करता है, जो सिटीजन्स अबाइड करते हैं उनको रिवॉर्ड करता है। तो इन सबसे एक चीज अंडरस्टैंडेबल है कि इकोनॉमिक सिचुएशन की वजह से एक शिफ्ट जरूर हो रहा है, लेकिन सबसे जरूरी इन्फ्लुएंस यह है कि जो डिक्टेटरशिप है North korea में Kim Jong-un की, वो कंटिन्यू रहने के लिए कोई भी स्टेप ले सकते हैं। यानी कि देखिए, जब ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन थी तो शुरुआत में बहुत ज़्यादा एंथुजियाज्म था कि Kim Jong-un और जो ट्रंप की मीटिंग हुई थी उससे सबको लग रहा था कि कोई डेवलपमेंट आएगी पॉजिटिव, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, और भी ज़्यादा कॉन्फ्रंटेशन बढ़ गया। लेकिन अभी जब बाइडेन की सरकार आ रही है तो this is this might be an indication by Kim Jong Un. Added to it the economic situation is still there, इसकी वजह से एक शिफ्ट है। लेकिन ये सब का मेन उद्देश्य क्या है कि वो अपनी डिक्टेटरशिप या कि अपनी लीडरशिप को बरकरार रखे किसी भी तरह से। अगर उन्हें एक और कांग्रेस भी बुलानी होगी तो he might call very soon, but this all boils down to one thing, that is continuity of dictatorship in North Korea. अगर इस चीज पे कोई डेवलपमेंट आएगी तो हम आपको जल्द से लाते रहेंगे StudyIQ पर। That is it from my side on this part of discussion. Thank you for watching. Stay safe during the pandemic.